कैसे आप सब इस वीडियो में हम लोग देखेंगे perimeter and area of a plane figure ठीक है chapter तो उसका ठीक है उसमें हम लोग question wise सभी question को solve करेंगे one by one सभी question को तो इसमें simply आप लोग को थो यह याद करना पड़ेगा remember करना पड़ेगा तो यह आप लिए remember कर देजिएगा ठीक है मैं चलता हूं सीथे question पर ठीक है चलिए तो यह हमारा question 15 यह का मैं next मैं मैं question number continue करते जाओंगा मैं सारे question को solve करूंगा हर एक video में एक question को solve करूंगा ठीक है तो चलिए first video को start करते है यानि first question को solve करते है तो find the area of a triangle whose base measure 24 cm and the corresponding height measure 14.5 cm ठीक है तो इस question मैं कहा रहा किया कि जो हमारा base है triangle का एक triangle है उसका base 24 cm एंज जो triangle का height है वो बोरा 14.5 cm ठीक है तो चलिए question को हम आते हो copy पर चलिए देखिए यह हमारा triangle है यह हमारा 24 cm दिया है A B यह हम लोग मान लेते हैं ठीक है यह हमारा height है ठीक है जो कि दिया 14.5 meter चलिए सेंटीमेटर तो हम लोग को simply ट्रेंगल का फर्मूला हमारा बच्पन से परते हा रहा है कि area of triangle क्या होता है एडिया फ्रेंगल एडिवी C होता है क्या half into base into height यह यह triangle का वाई से बहु सार फर्मूला होता है लेकिन सिंपल यह में एक फर्मूला होता हमारा half into base into एक फर्मूला लगाएंगे तो सिंपल इसमें है 1 by 2 बेस हमारा दियाओ 24 cm height दियाओ 14.5 cm ठीक है तो हम लोग इसको solve करते हैं तो चलिए हम यहां पर हम पॉइंट हटाकर नीचे और यह हमारा 2 से 5 बार में ठीक है अब हम लोग इसको 2 से काटेंगे 6 बार में तो हमारा 29 मारा 29-6 बच वतिक है तो हम रिख लिख लेंगे 29 रिच्षाए हमारा हो गया अब इसको ayam कल्कुलेशां करेंगे तो ठीक है Hisée अहमारा कल्कुलेशां करने के पाता है गार流 वone सैन्टीफॉर सेम्तीवीं मेडर ठीक है यह हमारा आग्या क्या ए Việt ऑश्यां ए second solution